हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। हमारे प्रीलिम्स 2020 के एग्जाम तक अब दो हफ्ते से भी कम का समय रह गया है, तो ये आखिरी जो 10-12 दिन है आपके सामने, इसमें आप क्या ऐसा करें कि आपकी जो पिछली एक, डेढ़, दो, कई बार तीन, चार, पाँच सालों की जो प्रेपरेशन है, जो मेहनत है, जो तैयारी है, वो सामने आए, वो निकल के आए प्रीलिम्स एग्जाम में, राइट। आपने उस प्रेपरेशन को आगे लेके आना है। तो क्या सुझाव, क्या सजेशंस, क्या टिप्स, क्या एडवाइस रहेगी हमारी तरफ से, उसके बारे में देखते हैं आज। बहुत ही छोटा सा ये क्विक दो मिनट का वीडियो है जिसमें आपको बताएंगे एग्जाम में अच्छे करने का एक इकलौता जो उपाय है जो हम आपको सजेस्ट करेंगे इस टाइम पे, वो है कॉन्फिडेंस। बहुत सारा कॉन्फिडेंस, बेशुमार कॉन्फिडेंस आपने एग्जाम में अपने साथ लेके जाना है और उसके लिए ये तीन चीज़ें ज़रूरत हैं, तीन चीज़ों की ज़रूरत है: प्रेपरेशन, प्रैक्टिस और रिविजन। अब अज्यूम करेंगे कि आपने प्रेपरेशन अच्छी करी है, इनफ वक्त लगाया है टॉपिक्स को समझने में, कॉन्सेप्ट्स को समझने में, और आपकी प्रेपरेशन अच्छी है। दूसरी चीज़, आपने प्रैक्टिस करी है, आपने enough number of question solve किए हैं, एमसीक्यू सॉल्व किए हैं, टेस्ट सॉल्व किए हैं, और आपने अपने उन कॉन्सेप्ट्स को, अपनी नॉलेज को, अपनी अंडरस्टैंडिंग को शार्पन किया है प्रैक्टिस के साथ। तीसरी चीज़ है रिविजन। आपने जो ये मेहनत करी है प्रिपेयर करने में और प्रैक्टिस करने में, उसको आपने अच्छे से रिवाइज भी किया है ताकि आपकी मेमोरी में वो सीखी हुई चीज़ें, वो समझी हुई चीज़ें फ्रेश रहें, राइट। ये तीन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन्हीं से ही आपकी गाड़ी आगे जाएगी, बैरियर क्रॉस करेगी। प्रेपरेशन, प्रैक्टिस और रिविजन, ये तीन चीज़ें आपने कर ली, राइट। अब इसके बाद उम्मीद है कि आप थोड़ा कॉन्फिडेंट फील करेंगे, लेकिन लास्ट मिनट में इन तीन के अलावा एक छोटा सा सुझाव हमारी तरफ से रहेगा कि आप बहुत ही जल्दी एक, एक दिन में फॉर एग्जांपल क्विक रिवीजन कीजिए। किस चीज़ की? सबसे पहले तो स्टैटिक की। फॉर एग्जांपल आपके पास हिस्ट्री स्टैटिक है, राइट। आपने हिस्ट्री स्टैटिक करी है, एनसीईआरटी से भी करी है, आपने स्पेक्ट्रम की किताब से भी करी है, राजीव अहीर द्वारा लिखी गई। देन पॉलिटी में भी स्टैटिक है जो आपने लक्ष्मीकांत से किया है, ज्योग्राफी कॉन्सेप्चुअल जो आपने एनसीईआरटी से करी है, राइट। ये सब चीज़ें हैं, आपने ये किताबें पढ़ी हैं। अगर आपने बुक्स पढ़ी हैं तो बुक्स पे जाइए, अगर आपने नोट्स बनाए हैं तो नोट्स पे जाइए। जो भी आपने ये चीज़ें पढ़ी हैं बहुत जल्दी उसको रिवाइज कीजिए, लाइक ऑलमोस्ट आंखों के सामने से निकालिए कि एक दिन में आपने पूरी हिस्ट्री रिवाइज कर दी, एंशिएंट भी, मिडीवल भी, मॉडर्न भी, कल्चर भी। एक की जगह दो दिन लग रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि दो दिन लगा लीजिए, वरना जितना जल्दी हो सके। बेसिकली आइडिया ये है कि आपने सारी चीज़ एक बार ही अपनी आंखों के आगे से निकालनी है। ये जो आखिरी दो हफ्ते में आप अपनी आंखों के सामने से जितनी ज़्यादा चीज़ निकाल देंगे, पेपर में उतनी ही वो ज़्यादा आपके टॉप ऑफ द माइंड में रहेगी, आपको रिकॉल होगी, राइट। लाइन आपने पहले पढ़ी हुई है, इमेज आपके दिमाग में बैठ जाएगी और एग्जाम में वो इमेज याद आएगी आपको, राइट। सिमिलरली सारे सब्जेक्ट्स का स्टैटिक आपने बहुत जल्दी रिवाइज करना है, पांच दिन में सारा स्टैटिक रिवाइज कर दो। देन जाओ करंट अफेयर्स के ऊपर, जो भी कंपाइलेशन आप पढ़ते हो, खुद के नोट्स बनाते हो, जो भी जहां से भी आप करंट अफेयर्स पढ़ते हो, जो भी आपका सोर्स है, go to that source. Again उसको अपनी आंखों के आगे से निकालो। आपने वहां पे ज़रूर कुछ ना कुछ अंडरलाइन किया होगा, हाईलाइट किया होगा, कुछ नोट्स बनाए होंगे, उसको अपनी आंखों के सामने से निकालो, वो बहुत हेल्प करता है on the day of the exam. Then आपने बहुत सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए होंगे, 20, 30, 40, 50, जितनी सबकी क्षमता है, जितनी सबकी चॉइस है, उन क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर्स को रिवाइज करो। अगेन उम्मीद यही है कि आपने क्वेश्चन पेपर में कहीं ना कहीं मार्क किया होगा कि ये क्वेश्चन सही, ये गलत, ये नहीं आता था, ये सीखा, कुछ ना कुछ आपकी मार्किंग ज़रूर होंगी। Quickly go through those papers. एक दिन में चाहे 10 पे नज़र मार दो, आपको वो चीज़ें जो जो आपने गलत करी थी या जो आपको नहीं आती थी वो आपको रिकॉल होनी शुरू हो जाएंगी। और वो जो आपकी गलतियां हैं, वो जो आप रिकॉल आज कर रहे हैं, you will not make those mistakes 10 days और 12 डेज लेटर, अगर आप उसको अब अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं। इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम आपको रेकमेंड करेंगे वो है कि आप रिवाइज कीजिए हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट। पीडीएफ्स हम आपके आपके साथ शेयर कर रहे हैं, इस वीडियो के नीचे लिंक भी दिए हुए हैं, वेबसाइट पे लगाई हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो इसमें हम 50 टू 100 टॉपिक्स दे रहे हैं, depending on the topic, depending on the subject, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है। इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ लिस्ट दी है हमने 1 टू 50, 50 टॉपिक्स की, राइट। आप टॉपिक देखिए, अगर आपको उस टॉपिक के बारे में पता है, इंफॉर्मेशन है, आपने पढ़ा हुआ है, देन आगे बढ़िए, राइट। कोई भी आप टॉपिक देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि अच्छा ये बात हुई थी, ये मेरे को पता है कि क्या मुद्दा हुआ था, क्या इशू था, न्यूज़ में क्यों था, मैं पढ़ चुका हूँ इसको अपने करंट अफेयर्स में या स्टैटिक में, मूव ऑन। उस 50 में से अगर आपको 5 भी ऐसे टॉपिक निकल आते हैं जो आपको नहीं पता है, आपने किसी करंट अफेयर कंपाइलेशन में नहीं पढ़े, आपने अपने स्टैटिक में नहीं पढ़े, आपको उनके बारे में आइडिया नहीं है, इन 5 टॉपिक्स को आप गूगल कीजिए एंड इनके बारे में कुछ पढ़िए। लास्ट मिनट नॉलेज एडिशन है ये, राइट। ये 5 टॉपिक्स भी अगर आपको पर सब्जेक्ट निकल रहे हैं तो 6 सब्जेक्ट्स में मिला के 30 टॉपिक्स हो गए हैं। इन 30 में से अगर आपके 3 या 4 10% एक्यूरेसी के बेसिस पे 3 या 4 क्वेश्चंस भी मैच कर जाते हैं पेपर में, तो those 3-4 questions, rather than you getting those questions wrong, you can get those questions right. And 2.7 के बेसिस पे अगर हम कैलकुलेट करें तो आप पोटेंशियली प्लस 10 मार्क देख रहे हैं सिर्फ 4 क्वेश्चंस के बेसिस पे। सिर्फ ये आपने टॉपिक्स की लिस्ट के ऊपर क्विक नज़र डालनी है। अगर आपको वो सारे टॉपिक पढ़ चुके हैं, आप आपको आते हैं, देन आपका कॉन्फिडेंस बहुत बूस्ट होगा। अगर आपको दो चार टॉपिक ऐसे नहीं आते थे, आप उनके ऊपर थोड़ा जानकारी ले लीजिए एंड देन फील कॉन्फिडेंट कि जितना आप कर सकते थे ह्यूमनली आपने किया है एंड बस आपको ये चीज़ पेपर के दिन पेपर में रेप्लिकेट करनी है, रिप्रोड्यूस करनी है and you will be fine, you will be just fine, आपका पेपर अच्छा ही जाएगा, राइट। ये हमारी तरफ से लास्ट मिनट रिकमेंडेशन थी। Wishing you all the very best. जो पीडीएफ्स हैं इन 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, ये हम आपके सा-, आपके सामने वीडियो के साथ अटैच करके दे रहे हैं for your ready reference and hope you benefit from this. All the very best to you. Thank you.